नारायण नारायण दोस्तों, आजकल हमारी सोसाइटी बहुत स्पीड में ग्रो कर रही है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग पढ़ना लिखना चाहते हैं, न केवल पुरुष बल्कि स्त्रियाँ भी पढ़ाई लिखाई कर कर नौकरी करना चाहती हैं। और ये एक समस्या बहुत ज़्यादा हमारी सोसाइटी में बढ़ती चली जा रही है कि लोग जो भी नौकरी पेशा हैं, जो लेडीज़ भी जॉब कर रही हैं, तो क्या होता है कि जॉब के अकॉर्डिंग कभी वो जल्दी आ पाती हैं घर के लिए, कभी नहीं आ पाती हैं, घर की तरफ पूरा ध्यान कभी दे पाती हैं, कभी नहीं दे पाती हैं। इन सब बातों के चलते एक टाइम ऐसा आता है कि हस्बैंड वाइफ के अंदर बेहद खटपट होनी शुरू हो जाती है और उस खटपट के चलते कभी-कभी सेपरेशंस हो जाते हैं, कभी-कभी डिवोर्स हो जाते हैं, कभी बच्चे अलग रह रहे हैं, पति पत्नी अलग रह रहे हैं, नौकरों के भरोसे बच्चों को छोड़ दिया जा रहा है। और आजकल तो आप आए दिन वीडियोस देख ही रहे हैं लगातार इस चीज़ के कि जो जो मेड्स होती हैं वो बच्चों के साथ क्या करती हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जो आजकल के कपल्स हैं, बेटा और बहू दोनों, मैं सिर्फ एक की ही गलती नहीं निकालना चाहूँगी, दोनों दोनों ही नहीं चाहते हैं कि सास ससुर साथ में रहें, क्योंकि उनके रहने से बात बात में वो लोग नेचुरली जो आदमी एक्सपीरियंस होगा तो वो आपको सलाह तो देगा ही, तो वो लोग सलाह देते हैं, वो दोनों को बुरा लगता है, पत्नी को बुरा लगता है तो वो जाके पति से कहती है, फिर पति को गुस्सा आता है कि क्या है मेरे माँ बाप आराम से नहीं रह रहे हैं, खुद खुद भी ठीक से नहीं रह रहे हैं, मुझे भी नहीं रहने दे रहे हैं। तो इसलिए क्या हो रही है समस्या की दोनों ही नहीं चाहते हैं, ना बेटा चाहता है ना बहू चाहती है कि माँ बाप उनके साथ रहें। अब माँ बाप साथ नहीं रहेंगे तो बच्चे को कौन संभालेगा भाई? कोई तो चाहिए ना बच्चे को संभालने वाला, बच्चा खुद से संभाल नहीं सकता है। ये जानवरों के बच्चे होते हैं जो पैदा होते ही आधे घंटे के अंदर खड़े होकर दौड़ फाड़ कूद फांद मचाने लग जाते हैं। इंसानों के बच्चों को तो हर एक चीज़ सिखानी पड़ती है। तो आप मुझे बताओ कि फिर कैसे होगा? तो इसलिए नौकरों को, नौकरानियों को या नौकरों को रखा जाता है। उसके रिजल्ट ये निकल रहे हैं कि आपका बच्चा, आई I mean mean, मैं सबके लिए नहीं कह रही, पर उसका रिजल्ट ये निकल रहा है कि बच्चे चौराहों पे जाकर भीख मांग रहे हैं। जिस बच्चे के लिए आप इतना कमा रहे हो दोस्तों, वो ही बच्चा चौराहों पर बेच दिया जाता है भीख मांगने के लिए। तो बताइए मुझे फिर क्या फ़ायदा हुआ इस चीज़ को लेकर। और इस चीज़ को लेकर आजकल के यूथ में भी थोड़ी सी जागरूकता आ गई है, लड़कों में भी, लड़कियों में भी। लड़कियां भी एकदम से विवाह नहीं करना चाहती हैं, सब कुछ देखभाल लेती हैं, पूछताछ कर लेती हैं, इसके बावजूद भी प्रॉब्लम्स तो क्रिएट हो ही रही हैं। लड़के भी अच्छे से सब कुछ जान समझ लेना चाहते हैं कि शादी करते हैं तो क्या होगा क्या नहीं होगा। सारे प्रो एंड कॉन्स लड़के भी देखते हैं, लड़कियां भी देखते हैं, फिर भी शादी होती है और टूट जाती है। तो ऐसे में ही एक बार की बात है कि मैं मंदिर गई हुई थी तो मंदिर में जाकर अधिकतर मैं क्या करती हूँ, यदि मैं ऐसे टाइम में जाती हूँ जब घर में कोई ज़्यादा काम धाम नहीं होता है तो वहीं मंदिर में बैठ जाते हैं कि चलो थोड़ी देर भगवान के सानिध्य में गुजारा जाए। तो वहीं बैठे हुए थे हम लोग, पास ही में वो मंदिर के जो पंडित जी हैं वो बैठे हुए थे। आज मैंने देखा उन पंडित जी के पास कोई एक और साधु से दिखने वाले, मीन्स महात्मा से दिखने वाले पुरुष भी बैठे हुए थे। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा पंडित जी ये, बोले ये यहाँ पर आते रहते हैं, ये ऋषिकेश रहते हैं, कभी जब भी आते रहते हैं ये, तो जब आते हैं तो हमारे साथ बैठ जाते हैं और ये प्रवचन भी देते हैं, ये अच्छी बातें भी देते हैं, आपको कोई समस्या है तो आप पूछ भी सकते हो। तो अच्छा मैंने देखा वो वो जो सत्पुरुष थे, महापुरुष थे, उनके साथ उनकी पत्नी भी आई हुई थी, वो भी वहीं बैठी हुई थी, और एक और आदमी भी वहाँ बैठा हुआ था, एक लड़का और बैठा हुआ था। तो वो वो बस मैंने देखा कि वो जो पुरुष हैं, वो महात्मा पुरुष जो हैं, वो उस लड़के की किसी समस्या का समाधान कर रहे थे। ठीक है भाई, मैं भी बैठ गई, मैंने कहा चलो बैठ जाते हैं हम भी इस बहाने से थोड़ी देर भगवान के साथ बैठे रहेंगे, देख भी लेंगे क्या प्रॉब्लम है, हमें भी यदि जीवन में आगे ऐसी प्रॉब्लम आई तो हमें उनका क्या सॉल्यूशन निकालना है, ये सोचकर मैं भी वहाँ बैठ गई। थोड़ी देर बाद में उन महात्मा पुरुष ने, दोपहर की शायद साढ़े बारह एक बजे होंगे, थोड़ी देर बाद उन महात्मा पुरुष ने अपनी पत्नी से कहा, जो उनके साथ आई थी, कि जाओ एक लालटेन जलाकर ले आओ। अब मैं भी हैरान, वहाँ जो लड़का बैठा था वो भी हैरान, पंडित जी भी हैरान, पर बोला किसी ने कुछ नहीं। जब वो लालटेन जलाकर लेकर आ गई, उसने लाकर महात्मा जी के पास रख दिया, जहाँ वो बैठ के कुछ पढ़ रहे थे, तो उनके पास में रख दिया, जबकि वहाँ अच्छी खासी रोशनी थी, दोपहर का टाइम था साढ़े बारह बजे का, अच्छी खासी धूप अंदर आ रही थी, खूब रोशनी थी, फिर भी उनकी पत्नी ने चुपचाप लालटेन जलाकर लाई, कैंडल जलाकर लाई और उनके पास रख दी। अब मैं और पंडित जी तो चुप रहे, पर वो जो लड़का जिसने उनसे कोई प्रश्न पूछा था, उसने कहा पंडित जी बड़ी कमाल की बात है, आपकी पत्नी ने आपसे एक बार भी नहीं पूछा कि इतनी भरी दोपहरी में आपको लालटेन या कैंडल का क्या काम या मोमबत्ती का क्या काम। महात्मा जी बोले यही तुम्हारे प्रश्न का जवाब है। तुम मुझसे पूछ रहे थे ना कि मैं शादी करूं या नहीं, मुझे शादी करनी चाहिए या नहीं। यदि पति और पत्नी बिना एक दूसरे से किसी भी बात पर बहस किए हुए, जवाब सवाल किए हुए एक दूसरे का काम कर देते हैं, एक दूसरे का कहना मान लेते हैं तो शादी के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। बहुत बड़े मैटर्स या कोई बहुत ऐसे मैटर्स होते हैं कि जो जिसमें आपको सलाह की ज़रूरत है या बिना एक दूसरे से सलाह किए नहीं हो सकता है, दैट इज़ अनदर थिंग, वो दूसरी बात है। पर यदि छोटी छोटी सी बातों में पति और पत्नी एक दूसरे की बातों को चुपचाप मान लेते हैं, उस घर में कभी भी विवाह संबंध खराब नहीं होते हैं। बस यही बताने के लिए मैंने तुम्हें ये जो अपनी पत्नी से मैंने जो लालटेन लाने को कही थी, इसीलिए लाने को कहा था। मैं तुम्हें यही बताना चाह रहा था कि देखो, उसने मुझसे कोई बहस नहीं करी जबकि दोपहर का टाइम था। वो बोल भी सकती थी कि अभी आपको क्या ज़रूरत है, पर उसने मेरे से कोई बहस नहीं करी। मैंने कहा, उसने ला दिया। हम दोनों के बीच में कोई लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं हुआ। दोनों खुश, वो भी खुश, मैं भी खुश। तो पति पत्नी के संबंधों में प्रगाढ़ता लानी है। पति पत्नी के संबंध पति पत, मतलब विवाह ज़्यादा लंबे समय तक चलता रहे, उसका एक ही तरीका है, जहाँ सलाह की ज़रूरत है वहाँ एक दूसरे से सलाह ज़रूर करें, आप बीच में ना छोड़ें। पर यदि जहाँ पर बिना कुछ बोले, यदि वो पत्नी ने नहीं बोला तो भी क्या फ़र्क पड़ा? भाई उनकी पत्नी चुपचाप कैंडल लेकर आ गई जलाकर, उसने कुछ नहीं बोला तो क्या फ़र्क पड़ा? कुछ नहीं पड़ा। हाँ, ये फ़र्क पड़ा, दोनों के बीच में बहस नहीं हुई। और ये छोटी छोटी सी जो बहस होती है, ये ही आपको इतनी दूर तक पहुंचा देती हैं कि नौबत तलाक तक आ जाती है। तो दोस्तों, बस मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, आजकल आप पढ़ लिख रहे हैं, नौकरी पेशा हो गए हैं, नौकरी के लिए जाते हैं, तो ये मत सोचिए कि आपको अधिकार मिल गया कि आप हर बात पर बहस करना शुरू कर दें, हर बात पर ये दिखाना शुरू कर दें कि मैं मैं आपसे बेटर हूँ, हर बात पर अपना एटीट्यूड दिखाना शुरू कर दें। ऐसे मत कीजिए फ्रेंड्स। कभी आप उनकी सुनिए, कभी वो आपकी सुनेंगे। इस तरीके से ज़िंदगी चलानी और ज़िंदगी निभानी बहुत आसान हो जाएगी। यही बात उन महात्मा जी ने उस लड़के से कहा। मैंने वो लड़के से पूछा, मैंने कहा क्यों बेटा, आ, क्या नाम है तुम्हारा? <laughs> तो उसने कहा मेरा नाम पुरुषोत्तम है। मैंने कहा अरे वाह, नाम तो तुम्हारा बहुत अच्छा है, पुरुषोत्तम नाम जानते हो ना, पुरुषों में उत्तम कौन है? पुरुषों में उत्तम, मनुष्यों में उत्तम कौन है? ईश्वर। इतना सुंदर तुम्हारा नाम है, उतनी ही सुंदर भगवान ने तुम्हें समझ दी कि पंडित जी के पास तुम पूछने आए कि मैं विवाह करने जा रहा हूँ तो मुझे किस बात का ध्यान रखना चाहिए, और तुमको उनकी बात समझ में आ गई। आजकल के यूथ से, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, चाहे लड़का हो या लड़की हो, यही मैं कहना चाहती हूँ कि समझदारी से काम लीजिए, रिश्तों को बनाकर चलिए। हम इंडिया में रहते हैं, हमारे यहाँ रिश्तों का बहुत अहमियत है, उस अहमियत को बनाकर चलिए। Okay friends, Narayan Narayan, see you soon, bye.